दोस्तों अगर आप घर बैठे बड़ी अमाउंट की लोन लेना चाहते हो तो ये बजाज फाइनेंस पूरे 40 लाख रुपए तक की लोन प्रोवाइड करता है अपने घर बैठे ही। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपके एलिजिबिलिटी के आधार पर आपको पूरे 40 लाख रुपए तक की लोन मिल सकती है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको तीन वेरिएंट में लोन मिलती है, तो ये तीनों वेरिएंट में से आपके लिए कौन सा बेस्ट होगा वो जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अदरवाइज आप कोई गलत वेरिएंट चूज कर लोगे तो बहुत बड़े ट्रैप में फंस जाओगे। तो आज के वीडियो में हम तीनों वेरिएंट के बारे में तो आपको बताएंगे ही, साथ ही में एक वेरिएंट से हम लाइव प्रूफ लोन अप्लाई करके भी आपको दिखाएंगे। और यहाँ पर आप प्रूफ देख सकते हो, यहाँ पर इस एप्लीकेशन से हमें पूरे पचास हज़ार रुपये तक की लोन मिल चुकी है। तो उसे अप्लाई करने से लेकर बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने तक का प्रोसेस हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो अगर आप भी बजाज फाइनेंस से लोन अप्लाई करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो, यहाँ पर आपको सारी प्रोसेस मिलने वाले हैं। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बजाज फिनसर्व से आप दो तरीके से लोन ले सकते हैं। अगर आपके पास बजाज फिनसर्व का ईएमआई कार्ड है तो आपके पास इसकी एप्लीकेशन होगी तो आप एप्लीकेशन से भी लोन अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आप डायरेक्ट क्रोम से भी लोन अप्लाई कर सकते हो। तो आज के वीडियो में हम क्रोम से ही लोन अप्लाई करके दिखाने वाले हैं। तो क्रोम से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और उस पर गूगल पे टाइप करना है बजाज फिनसर्व डॉट इन और उसे सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अदरवाइज डायरेक्ट इस पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट इसी वाले पेज पर आ जाओगे। अब दोस्तों यहाँ पर आने के बाद सबसे पहला आपको काम करना है इसमें रजिस्टर करना। तो रजिस्टर करने के लिए नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा अकाउंट का, उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने एक पॉपअप विंडो आएगा जिसमें हमें एक साइन अप करना होगा। तो साइन अप करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमें चूज करना है कि हम इंडिविजुअल है, कोऑपरेटिव या बिजनेसमैन है या एनआरआई है। तो यहाँ पर हमेशा इंडिविजुअल चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करके गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर करेंगे, इस बॉक्स पर टिक करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो हमसे यहाँ पर दोस्तों डेट ऑफ बर्थ पूछी जाएगी, तो यहाँ पर हम डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है, इस पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों personal loan का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमारे सामने personal loan की सारी जानकारी आ जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो बताया गया है कि तीन वेरिएंट में यहाँ पर आपको लोन मिलेगी और पूरे 40 लाख रुपए तक की लोन यहाँ से आप ले सकते हो। अब इस पेज को नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपके सामने तीन वेरिएंट शो करेंगे, जिसमें आप देखोगे तो एक है फ्लेक्सी टर्म लोन, दूसरा है फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन और दूसरा है टर्म लोन। अब ये जो तीनों लोन है दोस्तों वो अपने अपने काम के लिए बेस्ट है, लेकिन आपको कौन सी लोन की जरूरत है वो समझना आपके लिए जरूरी है। तो इसमें से सबसे पहले हम टर्म लोन की बात करें तो ये नॉर्मल से ही लोन है जिसमें आपको एक लोन अमाउंट मिलते हैं, उसका हर मंथ आप ईएमआई पे कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों फ्लेक्सी टर्म लोन है जिसमें दोस्तों आपको जो भी लिमिट मिलेगी उसमें से आप जितनी लिमिट का यूज़ करोगे उस पर ही इंटरेस्ट लगाया जाएगा। जिसमें मान लो कि आपको एक लाख रुपए की लिमिट मिली है, उसमें से आपको जरूरत है सिर्फ पचास हज़ार रुपये की, तो उस पचास हज़ार रुपये पर ही इंटरेस्ट लगाया जाएगा। बाकी बचे पचास हज़ार पर कोई भी इंटरेस्ट यहाँ पर आपको देना नहीं पड़ेगा। और तीसरा है फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन। ये दोनों लोन का मिश्रण है। अब दरअसल इसमें क्या होता है कि पहले आपको सिर्फ इसमें इंटरेस्ट पे करना होता है, इंटरेस्ट पे हो जाने के बाद आपको ई एम आई पे करना होता है। तो ये थोड़ा पेचीदा लोन है तो इसको आपको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। और मैं तो रिकमेंड करूंगा कि आपको यहाँ पर सिर्फ टर्म लोन ही लेना है। अगर आप फ्लेक्सी टर्म लोन लेने पे जाओगे तो उसका नुकसान भी है, तो उसके डिटेल में दोस्तों हम नहीं जाते। और आज हम यहाँ पर टर्म लोन लेके आपको दिखाने वाले हैं। अगली किसी वीडियो में हम दूसरे लोन लेके भी आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर टर्म लोन चूज करेंगे, उसके हिसाब से दोस्तों यहाँ पर कैलकुलेटर वगैरह सारा कुछ यहाँ पर आ जाएगा। उसे सारे लोन को आप यहाँ पर कैलकुलेट करना चाहो तो कर सकते हो, और आपको जो भी लोन की जरूरत है वो यहाँ से आप ले सकते हो। अब चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो हम यहाँ पर इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें तो आप एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए, आपकी उम्र इक्कीस ईयर से लेकर अस्सी ईयर के बीच होनी चाहिए, आप पब्लिक, प्राइवेट या एमएमसी किसी भी जगह पर जॉब करते होने चाहिए, और सिबिल स्कोर यहाँ पर दोस्तों मैटर करेगा, छह सौ पंचासी से ज़्यादा आपका सिबिल स्कोर होना चाहिए। और आप चाहे सेल्फ पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, किसी भी कैटेगरी में यहाँ पर आपको लोन मिल जाते हैं। और डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे डॉक्यूमेंट बताए हुए हैं, लेकिन एक्चुअल में इतने सारे डॉक्यूमेंट की आपको जरूरत नहीं पड़ने वाली है। सिर्फ आपको यहाँ पर आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक स्टेटमेंट के आधार पर ही लोन मिलने वाले हैं। वो अभी मैं आपको लाइव प्रूफ बताऊंगा। और वैसे ही दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी जानकारी बताई हुई है। अब यहाँ पर लोन अप्लाई करने के लिए नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा और यहाँ से लोन अप्लाई करने का प्रोसेस चालू होता है। और ऊपर यहाँ पर हम देखेंगे तो बहुत सारे स्टेप बताए हुए हैं, वो एक एक करके हमें फिल करना है। वो सारे स्टेप हम अब आपको लाइव प्रूफ करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले स्टेप में हमें पर्सनल डिटेल देनी है। तो पर्सनल डिटेल में यहाँ पर हमारा फुल नेम एंटर करना है, यहाँ पर हमारा जेंडर चूज करना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। उसके बाद इस पेज को नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप हमें चूज करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। तो आप इसमें से जो एक्चुअल में हो वो यहाँ पर दे सकते हो। तो यहाँ पर हम सेल्फ एम्प्लॉय चूज करते हैं। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने सेल्फ एम्प्लॉय चूज किया तो यहाँ पर हमसे जीएसटी नंबर पूछा गया है, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर हमारे पास जीएसटी नंबर नहीं है तो हम इसे हटा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है और हमारी सिटी एंटर करने हैं। उसके बाद इस बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों हमसे यहाँ पर इनकम वेरिफिकेशन करने को बोलेगा, जिसमें हमें बैंक स्टेटमेंट से यहाँ पर इनकम वेरीफाई करनी होगी। अब दोस्तों यहाँ पर इनकम वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर सिर्फ ओटीपी की जरूरत पड़ेगी। हम बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक है वो यहाँ पर हम दे के ओटीपी से यहाँ पर हम ऑटोमेटिक से अपनी बैंक वेरीफाई करवा सकते हैं, यानी कि इनकम वेरीफाई करवा सकते हैं। तो अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू, उस पर हमें क्लिक करना है। तो सबसे पहले हमसे यहाँ पर बैंक चूज करने का ऑप्शन मिलेगा कि कौन से बैंक में हमारी इनकम आती है। तो यहाँ पर हम बैंक चूज कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें इस टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर करेंगे, सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे मोबाइल नंबर पर जितने भी बैंक अकाउंट लिंक हो गए वो सारे बैंक यहाँ पर आ जाएंगे।
उसमें से हमारा एक बैंक अकाउंट चूज कर लेना है जिस बैंक अकाउंट में हमारी इनकम आती हो। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर जितने भी टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स दिखेंगे उस सारे बॉक्स पर यहाँ पर हमें टिक कर देना है और गिव कॉन्सेंट पर क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमारे बैंक स्टेटमेंट ऑटोमेटिक से ये उठा लेगा। यहाँ पर हमें सिर्फ दो मिनट तक वेट करना है। दो मिनट के अंदर ही हमारा बैंक स्टेटमेंट यहाँ पर उठा लेगा और हमारे सामने आ जाएगा नेक्स्ट स्टेप, जिसमें हमें अब एम्प्लॉयमेंट डिटेल देनी है। अब एम्प्लॉयमेंट डिटेल में यहाँ पर हमारा कंपनी का नाम एंटर करना है, अपना बिजनेस का नेचर एंटर करना है, कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर हमें चूज करना है कि हमारा बिजनेस इंडिविजुअल है या पार्टनरशिप में है। उसके बाद एनुअल टर्नओवर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि आपका करंट एड्रेस और वर्क एड्रेस दोनों सेम है, अगर है तो यस करना है, अदरवाइज नो करके आपको वर्क एड्रेस अलग से देना होगा। उसके बाद नीचे दोस्तों हमारी कहीं और जगह पर ईएमआई चालू है तो कितना ईएमआई चालू है वो यहाँ पर एंटर करना है, अदरवाइज यहाँ पर आपको जीरो कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद हमसे यहाँ पर ऑफिस का एड्रेस पूछा जाएगा। अब ऑफिस एड्रेस में सबसे पहले हमारा फ्लोर, रूम, ऑफिस नंबर या बिल्डिंग नंबर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर एरिया या सेक्टर एंटर करना है। उसके बाद स्ट्रीट या विलेज एंटर करना है, लैंडमार्क यहाँ पर एंटर करना है, पिन कोड नंबर यहाँ पर एंटर करना है और हमारी सिटी यहाँ पर एंटर करनी है। और उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करोगे तो अब हमारे एलिजिबिलिटी के आधार पर हमें एक लोन अमाउंट दी जाएगी। यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट करेंगे तो यहाँ पर आप लाइव प्रूफ देख सकते हो, हमें यहाँ पर पूरे पचास हज़ार रुपये तक की लोन मिल रही है। लेकिन अभी यह फाइनल अमाउंट नहीं है, अभी हमें और भी कुछ स्टेप कंप्लीट करने बाकी है। उसके बाद ही हमें कितनी लोन मिलेगी वो पता चलेगा। तो फिलहाल के लिए दोस्तों मुझे यहाँ पर पचास हज़ार रुपये की लोन मिल रही है पूरे बयालीस महीने के लिए। और ये जो लोन है वो टर्म लोन है, मैंने टर्म लोन ही अप्लाई किया था। अब इसमें दोस्तों बयालीस महीने के लिए अगर हम इस लोन को लेते हैं तो उन्नीस सौ तिरानवे रुपया हमें हर मंथ ई एम आई पे करना होगा और बत्तीस परसेंट इंटरेस्ट पर यहाँ पर ये लोन मिल रही है। लेकिन इस लोन को आप नेगोशिएट करके कम भी कर सकते हो। कैसे करना है वो मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। तो अब यहाँ पर दोस्तों हम इस लोन को लेना चाहते हैं तो यहाँ पर हमें कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने लोन की सारी समरी आ जाएगी, जिसमें आप देखोगे तो पचास हज़ार रुपये की लोन है और दो हज़ार पैंतालीस रुपया यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी। उसके अलावा उनतीस सौ पचास रुपया यहाँ पर सीपीपी लाइफ सुरक्षा करके एक ऑप्शन मिलेगा, जो कि एक इंश्योरेंस का ऑप्शन है। वो आप लेना चाहो तो यहाँ पर इस बॉक्स पे आपको टिक कर देना है, लेकिन इसकी कोई भी जरूरत नहीं है। आप इसे अनटिक ही रखोगे तो आपके लिए फायदा होगा, अदरवाइज एक्स्ट्रा कुछ साथ चिपका जाएगा। तो हमारी टोटल लोन अमाउंट हो जाते हैं बावन हज़ार पैंतालीस रुपया, क्योंकि हमारी प्रोसेसिंग फीस जो है वो हमारी लोन अमाउंट में ही इंक्लूड हो जाते हैं। यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस दो हज़ार पैंतालीस रुपया है, स्टैम्प ड्यूटी चार्ज जीरो है और ब्रोकन पीरियड इंटरेस्ट भी जीरो यहाँ पर लगाया गया है। यहाँ पर चार्ज सिर्फ दो हज़ार पैंतालीस रुपया ही लगाया जाएगा और हमारे बैंक अकाउंट में आएगा पूरे पचास हज़ार रुपया। उसके अलावा नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो हमारी टोटल लोन अमाउंट कितनी है, कौन सी लोन है, कितने महीनों के लिए मिल रही है, कितना इंटरेस्ट लगाया जाएगा, ई एम आई कितनी कटेगी, वो सारी जानकारी यहाँ पर बताई हुई है। अब यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें केवाईसी करना होगा और केवाईसी में यहाँ पर हमें आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी। तो अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा get KYC done using DigiLocker, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा डिजी लॉकर पर, जिसमें हमें आधार कार्ड नंबर एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो हमारे सामने आधार कार्ड की सारी डिटेल आ जाएगी, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें हमें आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर हमारे सामने आ जाएगा, जिसमें आप बताया गया है कि आगे जो आधार कार्ड वाला एड्रेस है वही आपका करंट एड्रेस है। अगर है तो यस कर देना है, अदरवाइज नो करके आपको करंट एड्रेस अलग से देना होगा, ठीक है। उसके बाद सिंपल यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो हमसे यहाँ पर बैंक की डिटेल पूछी जाएगी। अब जिस बैंक अकाउंट में हम इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं वो बैंक डिटेल यहाँ पर हमें देनी होगी। तो बैंक डिटेल में यहाँ पर हमारा account holder name, IFSC code, account number और अकाउंट टाइप यहाँ पर हमें चूज करना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए हमारे बैंक अकाउंट में एक रुपया भेजा जाएगा। एक रुपया आते ही हमारा बैंक डिटेल यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा और हमारे ये जो लोन अमाउंट है वो भी सबमिट हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो एप्लीकेशन सबमिट सक्सेसफुली। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी लोन एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है, लेकिन इन्होंने यहाँ पर अपने एजुकेटिव का नाम और नंबर भी दिया हुआ है और बताया गया है कि साठ मिनट के अंदर ये नाम का बंदा आपको कॉल करके आपका वेरिफिकेशन करेगा। यानी कि विद इन एक घंटे के अंदर आपके यहाँ पर एक कॉल आएगा बजाज फिनसर्व की तरफ से, वो आपसे वेरिफिकेशन करेगा। अब वेरिफिकेशन में क्या क्या चीज़ें पूछी जाएगी वो नीचे यहाँ पर बताई गई है, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होगा। उसके लिए यहाँ पर बताया गया है कि इसका एजुकेटिव आपके ऑफिस या आपके घर पर विजिट करके आपका डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर सकता है। उसके बाद डॉक्यूमेंट के आधार पर आपका एलिजिबिलिटी चेक होगा। उसके बाद आपको ई मैंडेट प्रोसेस कंप्लीट करना होगा, ई साइन एग्रीमेंट करना होगा और ये लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं कि विद इन एक घंटे के अंदर इसका एजुकेटिव आपको कॉल करेगा ही, लेकिन किसी किसी केस में ज़्यादा समय भी लग सकता है, लेकिन किसी किसी केस में एक या दो दिन का समय भी लग सकता है। यह आपके एरिया पर डिपेंड करेगा। आपके एरिया के आजू बाजू में ही बजाज की कोई ऑफिस होगी तो वहाँ से आपको तुरंत ही कॉल आ जाएगा। अदरवाइज आपके एरिया से दूर जगह पर कहीं पर ऑफिस होगी तो वहाँ पर ज़्यादा समय लगेगा। अगर एक घंटे या दो दिन के अंदर आपको कॉल ना आए तो आपको यहाँ पर नंबर दिया गया है, आप खुद से कॉल करके भी अपना स्टेटस चेक कर सकते हो और बता सकते हो कि मैंने लोन अप्लाई किया हुआ है, अब आगे मुझे क्या प्रोसेस कंप्लीट करना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों जब आपके घर पे या आपको कॉल पर एजुकेटिव बजाज फिनसर्व का मिले तो उनसे बात करके आपका इंटरेस्ट नेगोशिएट भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ तक ही प्रोसेस आप ऑनलाइन कर सकोगे। आगे क्या प्रोसेस कंप्लीट करनी है वो बजाज के एजुकेटिव ही आपको बताएंगे। अब जब तक बजाज का एजुकेटिव आपको कॉल नहीं करेगा तब तक आप यहाँ पर कोई भी प्रोसेस नहीं कंप्लीट कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप बजाज फिनसर्व से एक बड़ी अमाउंट की लोन अप्लाई कर सकते हो। तो चले दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कोई ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।